जब देश आज़ाद हुआ था तो एक ही नारा दिया था, जय जवान जय किसान। आज हमने सत्तर साल से देश को लूट रही कांग्रेस सरकार से परेशान होकर के भारतीय जनता पार्टी का प्रधानमंत्री माननीय माननीय नरेंद्र मोदी जी को बनाया था कि देश में कुछ परिवर्तन होगा। आज हम पिछले डेढ़ साल से क्या देख रहे हैं कि एक जवान जो देश के लिए लड़ रहा है बॉर्डर के ऊपर, उसका डीए बंद है, महँगाई भत्ता बंद है, और एक किसान जो तड़पती ठंड के अंदर अनाज पैदा करता है उसकी एमएसपी खत्म कर दी। सेवानिवृत्त लेने के बाद मैं चार साल से खेती कर रहा हूँ। एक भाई सीर सीर खाते की जो जमीन होती है उसमें एक भाई ने उसका मतलब ऑनलाइन करवा दिया, तो वो दूसरे व्यापारियों की सरसों बेचता है और दूसरा भाई क्या देखता है कि उसकी सरसों रह जाती है, उसको वो मंडी में लेकर सरसों जाता है तो माननीय खट्टर सरकार क्या कहती है कि राजस्थान से लाई हुई सरसों बेच रहे हैं ये। राजस्थान कोई पाकिस्तान है क्या? हम वहां से लाए, एमएसपी सारे इंडिया का ये क्यों नहीं है? ऐसा क्या है कि राजस्थान पाकिस्तान तो नहीं है ना, सरसों तो हिंदुस्तान की है, ऑल इंडिया का एक एमएसपी क्यों नहीं है? कोई देगा जवाब इस चीज का? शिवराज चौहान बोलता है कि मैं एक एक दाना खरीदूंगा, मगर बाहर स्टेटों से आई हुई सरसों, बाहर स्टेटों से आई हुई फसल अगर कोई किसान बेचता है तो बोले उस ट्रॉली को भी जब्त करूंगा और उसको भी रखूंगा। क्या वो वो फसल पाकिस्तान से आई है या बांग्लादेश से? मैं पूछना चाहता हूं उनसे। है किसी मीडिया कर्मी के पास जवाब या किसी नेता के पास तो बताइए आप।
आप कितने साल सेवा की आपने सर फौज में?
मैंने 20 साल सेना की से, सर्विस करने के बाद में सेवानिवृत्त हुआ हूँ और सेना की सर्विस के दौरान उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर कैजुअलिटी भी हुआ था मैं।
अच्छा।
जब हम दुश्मन से नहीं डरते तो इन हरामखोर नेताओं से नहीं डरेंगे।
अच्छा, ये
माननीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा था, जय जवान जय किसान। आज उसी किसान का बेटा जवान भी बनता है, सेना में जाता है, तो ये नहीं है कि सैनिक कोई और है, सैनिक भी किसान के ही बेटे हैं।
अच्छा ये बताइए मेरे से आप एक इस आपकी पैदावार सरसों ज़्यादा पैदावार होती है आपके?
हाँ सरसों और चना होता है हमारे क्षेत्र में, पानी की थोड़ी किल्लत है। कहने के लिए तो हम हरियाणा के हैं, लेकिन जो दक्षिण हरियाणा है उसके साथ पूरा भेदभाव कर रही है सरकार।
खट्टर सरकार।
हाँ खट्टर सरकार।
क्यों?
ये तो आप सरकार से पूछे क्यों कर रहे हैं कि एक तो जमीन वाट वाटर लेवल हमारा नीचे गया हुआ, आज तक मेरे गांव के अंदर नहरी पानी नहीं पहुंचा है।
नहीं लगता आपको सरकार तो कहता हम एक आंख से देखते हैं सबको। कौन सा गांव आपका?
गांव गोद बलावा और नारनौल से रणवीर फौजी मेरा नाम है।
हम्म, हम्म, ठीक है तो अच्छा वहाँ पे आपके सरसों और चना ज़्यादा होता है।
हाँ सर।
इसकी थोड़ी बहुत भी सरकारी खरीद होती है आपकी मंडी में?
सर होती है, लेकिन एजेंटों की जाती है सरसों ज़्यादातर।
हम्म,
मेरा चार साल का मैं अपना सेल्फ का रिकॉर्ड चेक करा सकता हूँ कि मेरा एक दाना भी एमएसपी कीमत पे नहीं खरीदा गया है।
हम्म,
जो भी पैदा होती है दो क्विंटल, पाँच क्विंटल, आठ क्विंटल, दस क्विंटल, वो मैं अपनी वैसे ही बिक्री करता हूँ।
हम्म। अच्छा नारनौल से आप यहाँ पे आए हैं ये Shahjahanpur border है राजस्थान और हरियाणा का है ना?
हाँ सर।
बाकी जो किसान आए थे कोई टिकरी गया या सिंघू गया उस तरफ से जितने भी गए आप यहाँ पे पहुंचे हैं।
हाँ सर।
समर्थन कैसा है यहाँ पे? आपको दिख रहा है कि हो पाएगा रास्ता ब्लॉक और जैसा?
सर अभी तो जो क्षेत्रीय किसान संगठन है वो अपने दो दो पाँच पाँच बंदों से माहौल लेने के लिए भेज रहे हैं। बाकी यहाँ से जब हमारा संदेश जाएगा तो भारी संख्या में हमारे ट्रैक्टर ट्रॉली आएंगे। और यह हमारी किसान पंचायत का ऐलान है। और अगर गलती से गलती से सरकार ने जल्दी फैसला नहीं लिया तो अब ये लड़ाई आर पार की है।
किसान पंचायत कहाँ की?
ये किसान पंचायत नारनौल की तरफ से हम।
अच्छा तो आपका ऐलान है क्या ऐलान है किसान पंचायत नारनौल का?
यह है कि सर या तो सरकार जल्दी किसानों के हक में जो फैसले हैं वो दे दे और ये निजीकरण सिस्टम खत्म करे अडानी अंबानी वाला, नहीं तो किसान संगठन रोड के ऊपर मिलेंगे।
हम्म। तो अच्छा ये और क्या मांगे आपके वहाँ पे किसान पंचायत में रखी गई हैं?
हमारे तो दक्षिण हरियाणा के अंदर पानी की बहुत भयंकर किल्लत है सर। एमएसपी ऑल इंडिया का एक लेवल का होना चाहिए, चाहे कोई राजस्थान का कहीं बिक्री करे या हरियाणा का कहीं बिक्री करे। फसल तो हो रही है इस हिंदुस्तान के अंदर ही, फिर उसका ये क्या कि ये वहाँ की आ गई, ये वहाँ की आ गई। जब पूरी फसल को खरीद पोस्त करेंगे तो उसमें राजस्थान हरियाणा ये मट्टी नहीं बचा है।
अच्छा भाई साहब एक ना सरकार ने इस कानून में प्रोविजन किया है कि किसान चाहे अपनी फसल कहीं की फसल है कहीं बेच सकता है किसी को भी बेच सकता है ठीक है? तो अब ये तो हक की बात है।
उसके ऊपर एमएसपी निर्धारित होना चाहिए कि उस एमएसपी से नीचे अगर कोई खरीदार खरीदता है और उसका प्रूफ मिलता है, एमएसपी से नीचे रेट पर कोई व्यापारी खरीदता है और वो पकड़ा जाता है, तो उसकी, उसके लिए पाँच, सात, दस साल का सजा का प्रावधान होना चाहिए।
हम्म, अच्छा, ये जो अगर कोई ऐसा करता है,
ये ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है, अन्यथा गरीब को न्याय नहीं मिलेगा।
ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, रूहानी बात करते हैं लोगों से। ये आ, हमारे साथ थे नारनौल के रहने वाले। इसके अलावा हमने राजस्थान से बात की, राजस्थान के आए किसानों से बात की और आ, उनका भी यही कहना था कि सरकार कृषि कानून वापस ले। इलेक्ट्रिसिटी बिल की यहाँ पे बात बड़ी प्रमुखता से आई, जो बाकी धरनों पे उतनी ज़्यादा प्रमुखता से नहीं आती थी। यहाँ पे Shahjahanpur में हम खड़े हैं, यहाँ पे के किसानों ने बात की हमसे और बताया राजस्थान के किसानों ने कि अगर इलेक्ट्रिसिटी का जो प्रपोज्ड बिल है वो अगर कहीं सरकार पास कर देती है, उसे कानून बना देती है, तो उनको बहुत बड़ा नुकसान होगा और उनकी खेती के ऊपर संकट आ जाएगा। इसके अलावा मांगे वही हैं, एमएसपी को लेकर है, सरकारी खरीद को लेकर है, हो रही गड़बड़ियों की बात उन्होंने की है जो मंडियों में होती हैं। तो जो भी अपडेट होगी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल Shahjahanpur border से मेरे साथी रूहानी के साथ मैं रजत, आप देखते रहिए The Lallantop.